नमस्ते दोस्तों, परसु मेरी बहन रंगोली चंदेल जी ने एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने स्पेसिफिकली कहा था कि जो लोग डॉक्टर्स पे और पुलिस कर्मियों पे अटेक कर रहे हैं उनको गोली से मार देना चाहिए लेकिन फाराली खान जी जो सुजैन जी की बहन है और रिमा कटकी जी काफी प्रतिष्टित निदेशिका है उन्होंने ये जूटा दावा किया कि रंगोली ने मुस्लिम जेनोसाइड के लिए कहा है अगर कहीं भी ऐसा कोई भी ट्वीट मिलता है जिसमें मुस्लिम जेनोसाइड के लिए कहा है तो मैं और रंगोली सामने से आके माफी मांगेंगे क्या वो ये कहना चाहती है कि हर मुस्लिम जो है वो आतंकवादी है हमारा ये माननी है कि हर मुस्लिम डॉक्टर्स को अटैक कर रहे हैं कि हर मुस्लिम जो है वो पुलिस कर्मियों को अटैक कर रहे हैं और मैं केंदर सरकार से अपील करना चाहती हूँ जो Twitter जैसे social media platforms हैं, जो कि यहां का ही खाके करोडों अर्भों में पैसा कमा के, हमारी ही कष्टी में छेट डाल रहे हैं, यहां आप प्रधान मंत्री जी को, ग्रिय मंत्री जी को आतंकवादी कह सकते हैं, RSS, जो कि राष्ट स्वयम सेवा संग है, जो कि दिन रात लोगों की से जूज रहा हैं, मगर फिर भी we have to find a way to completely demolish these platforms, and start our own platforms, and second, मैं आज बबीता फोगर जी का देखा एक वीडियो, जिस तरह से उनको हैरस किया जा रहा है, मैं again केंदर सरकार से अपील करती हूँ, कि जो में इंसान राष्ट्रवाद के लिए आवाज उठाता है, उसको इसी तर लक्षा परदान की जाए, और इसी के साथ, हैपी लॉक्डाउन